Hello friends, welcome back to About Stocks. Technical analysis course में आपका स्वागत है। एंड गाइस, ये है हमारा एपिसोड नंबर 7, जिसमें हम बात करेंगे chart patterns के बारे में। एंड गाइस, अगर ये आपका फर्स्ट वीडियो है, आपने अगर ये Technical Analysis कोर्स का एपिसोड नंबर 1 नहीं देखा है तो गाइस ये है आई बटन पे लिंक, आप वहां पे जाके सबसे पहले एपिसोड नंबर 1 से स्टार्ट कीजिए, फिर यहाँ पे आइए तो आपको अच्छे से समझ में आएगा कि what it is going. So guys चलिए जानते हैं आज chart patterns के बारे में। गाइस अब तक Technical Analysis कोर्स में हम लोग ने candlestick, candlestick formation, support and resistance, gap analysis, volume analysis, ये सारी चीजें देख ली है और अब हम आ रहे हैं chart patterns पे। बट गाइस ये जो chart patterns हम समझेंगे उसमें पुराने सारे एपिसोड्स के कॉन्सेप्ट आपको काम आने वाले हैं। सो गाइस चलिए जानते हैं सबसे पहले what is importance of chart pattern. तो सबसे पहला इंपॉर्टेंस है कि ये हमें इन्वेस्टर साइकोलॉजी समझने में हेल्प करता है। चार्ट पैटर्न से हमें पता चलता है कि मार्केट बियरिश है कि बुलिश है, ट्रेंड कहाँ पे चेंज होने वाला है, ये सारी चीजें हमें आराम से पता चल जाती है using chart pattern. And second importance है इसका डिसीजन मेकिंग में, बिकॉज अगर हमें ये chart patterns आइडेंटिफाई हो जाते हैं तो हमें पता चल जाएगा कि हमें कहाँ पे एंट्री लेनी है, कहाँ पे एग्जिट लेनी है, कितना स्टॉप लॉस रखना है, कितना रिवॉर्ड लेके जाना है और कैसे ट्रेल करना है स्टॉप लॉस को। तो ये है importance of chart patterns. Basically यहाँ पे दो Types of Chart Patterns है। पहला है कंटिन्यूएशन पैटर्न, मतलब अगर किसी स्टॉक की प्राइस अप ट्रेंड में है, फिर उसने कोई पैटर्न फॉर्म किया है और वापस से प्राइस की ट्रेंड अप ट्रेंड की तरफ ही जा रही है, तो वो पैटर्न को हम बोलते हैं कंटिन्यूएशन पैटर्न। एंड सेकंड है reversal chart pattern, इसका मतलब कि प्राइस अप ट्रेंड में है, कोई पैटर्न फॉर्म हुआ बीच में और उसके बाद प्राइस रिवर्स हो गई। तो ये है हमारे मेन दो types of chart pattern. But guys यहाँ पे एक चीज ध्यान रखना बहुत ही जरूरी है कि जितना लंबा और जितना बड़ा पैटर्न रहेगा हमारे टारगेट्स भी उतने ही बड़े रहेंगे, चाहे वो कंटिन्यूएशन पैटर्न हो या रिवर्सल पैटर्न हो। सो गाइस सबसे पहले हम लोग जानते हैं continuation chart pattern को। आप देख सकते हो यहाँ पे पांच टाइप ऑफ Patterns है जो continuation chart pattern में आते हैं। पहला है pennants, flags, triangles, rectangles and cup and handle. ये नाम बहुत ही इजी है और उतना ही इजी उनको आइडेंटिफाई करना है चार्ट पे, लेकिन यहाँ पे मैं आपको ये भी बताऊंगा कि उसके स्टॉप लॉस और टारगेट्स क्या रखेंगे हम। तो सबसे पहला है Pennants एंड Flags. तो गाइज यहाँ पे कोई भी स्टॉक की प्राइस नीचे से ऊपर की तरफ आती है, फिर वो कंसोलिडेट होती है एक रेंज के अंदर, और यहाँ पे आता है मेन गेम। अगर आप यहाँ पे चेक करोगे तो हमें दो चीज मिल रही है, दैट इज एक सपोर्ट और दूसरा है रेजिस्टेंस। तो ये है पोल पैटर्न, या फिर इसको ये जो पार्ट है बीच वाला उसको पीनट भी बोलते हैं। जब भी यहाँ पे प्राइस अपर रेजिस्टेंस ब्रेक करेगी तब हम लॉन्ग एंट्री लेंगे और स्टॉप लॉस रखेंगे हमारा जो नीचे का सपोर्ट है वो, और टारगेट रखेंगे जो ये पोल है जिसको मैं ये पिंक कलर से भी आइडेंटिफाई कर रहा हूं यहाँ पे, तो ये जो पोल है उसका मिनिमम यहाँ पे हमें मिलना चाहिए in flag and pole pattern. तो ये है हमारा फर्स्ट पैटर्न पीनट या फिर फ्लैग पैटर्न भी आप बोल सकते हो। उसको बेयरिश बोलेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो प्राइस ऊपर से आ रही है, कंसोलिडेट हो रहा है प्राइस और फिर सपोर्ट ब्रेक किया, तो जितना हाइट है पोल का उतना हमें यहाँ पे टारगेट्स मिल सकते हैं।
सेकेंड chart patterns है triangle chart pattern. आप यहाँ पे देख सकते हो इसमें भी तीन टाइप्स के हैं। पहला है असेंडिंग ट्रायंगल। यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो रेजिस्टेंस है वो फिक्स है और जो सपोर्ट है वो धीरे धीरे ऊपर की तरफ आ रहा है, मतलब ये लोअर मतलब ये हायर हाइज बना की तरफ ऊपर की तरफ जा रहा है, तो ये एक बुलिश सिग्नल है। और जब भी यहाँ पे जो रेजिस्टेंस है उसका ब्रेकआउट आता है तो हमें स्टॉप लॉस रखना है नीचे का सपोर्ट, और टारगेट रहेगा जब कि यहाँ पे ट्रायंगल जहां से शुरू हुआ था जो उसका हाइट था सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस का, उतना आप यहाँ पे मिनिमम एक्सपेक्ट कर सकते हो फॉर द टारगेट. सेकेंड है डिसेंडिंग ट्रायंगल, ये उसका उल्टा है। यहाँ पे जो सपोर्ट है वो फिक्स रहता है और रेजिस्टेंस धीरे धीरे नीचे आ रहा है, उसका मतलब कि जो हाइज है वो लोअर हाइज बन रहे हैं और ये एक बियरिश सिग्नल है। तो मतलब जब भी ये सपोर्ट ब्रेक होगा तो जो हाइट था स्टार्टिंग में यहाँ पे ट्रायंगल का वो हमें यहाँ पे एज अ टारगेट मिल जाएगा और हमारा स्टॉप लॉस रहेगा जो अपर लेवल्स है, that is resistance. And guys third type of triangle है सिमेट्रिक ट्रायंगल। यहाँ पे ना तो सपोर्ट फिक्स रहता है ना तो रेजिस्टेंस फिक्स रहता है, बल्कि दोनों सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस धीरे धीरे एक दूसरे की तरफ खींचे चले आते हैं। गाइस यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे प्राइस जो है वो हायर लोज और लोअर हाइज बना के नजदीक आ रहे हैं, कंसोलिडेट हो रहे हैं, और जब भी सपोर्ट या रेजिस्टेंस ब्रेक होगा, in this example resistance break हो रहा है, तो यहाँ पे हमें एंट्री लेनी है और जो हाइट है स्टार्टिंग में ऑफ द ट्रायंगल वो हमारा टारगेट रहेगा यहाँ पे। So this is triangle pattern. Next chart pattern है हमारा Rectangle Chart Pattern. ये सिंपल आप यहाँ पे देख सकते हो, ना तो सपोर्ट मूव हो रहा है ना तो रेजिस्टेंस मूव हो रहा है, दोनों फिक्स है। आप ये एग्जांपल में देख सकते हो प्राइस नीचे से ऊपर आ रहा है, फिर एक रेंज बाउंड हो गया है या फिर बॉक्स पैटर्न में भी बोल सकते हैं इसको। और फिर जब भी यहाँ पे सपोर्ट या रेजिस्टेंस जो ब्रेक होता है उस तरफ बड़ा मूव आता है, एंड जो हाइट बॉक्स का है उतना तो डबल कम से कम मूव आता ही है। और उसका कंप्लीटली अपोजिट है बियरिश रेक्टेंगल, जिसमें सपोर्ट ब्रेक होता है और नीचे की तरफ प्राइस जाती है। फोर्थ टाइप है cup and handle chart pattern. यहाँ पे आप नाम से ही पता चल जाएगा कि ये जो है ये हमारा कप है और ये है उसका कप का हैंडल, और ये जो लाइन है डॉटेड उसको हम बोलते हैं नेक लाइन या फिर ब्रेकआउट लाइन। तो जब भी प्राइस ये नेक लाइन या ब्रेकआउट होता है यहाँ पे, तब हमें एंट्री लेनी है। स्टॉप लॉस रहेगा हमारा हैंडल का लो और टारगेट रहेगा जो ये कप का मैक्सिमम हाइट है वो यहाँ से हमें ऊपर की तरफ लेके जाएगा और उतना हमारा टारगेट तो पक्का रहेगा ही। नेक्स्ट chart patterns है reversal chart patterns. तो इसमें भी चार टाइप है, like wedges, head and shoulder, double top and double bottom and rounding top and rounding bottom. तो सबसे पहले हम लोग जानते हैं वेज को। तो गाइज ये है हमारे सारे रिवर्सल पैटर्न्स, मतलब प्राइस का ट्रेंड है डाउन ट्रेंड में ऊपर से नीचे आ रहा है, इसलिए हम इसको फॉलिंग वेज बोलते हैं। और यहाँ पे जो सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस है दोनों धीरे धीरे एक दूसरे के पास आ रहे हैं, लेकिन यहाँ पे फर्स्ट टाइम रिस्पेक्ट किया रेजिस्टेंस को, सेकेंड टाइम रिस्पेक्ट किया, थर्ड टाइम रिस्पेक्ट किया, लेकिन फोर्थ टाइम इसने ब्रेकआउट दे दिया। और जब भी ब्रेकआउट देगा तो जहां से ये फॉलिंग वेज स्टार्ट हुआ है उतना उसका मिनिमम टारगेट रहेगा एंड स्टॉप लॉस रहेगा यहाँ पे आपका नीचे वाला सपोर्ट।
And similarly for the rising wedge, price यहाँ से धीरे धीरे ऊपर जा रहा है लेकिन उसका मोमेंटम कम होते जा रहा है और जब भी ये सपोर्ट ब्रेक होगा तो वो नीचे जाएगा और उसका मिनिमम टारगेट रहेगा जहां से ये मोमेंटम स्टार्ट हुआ है। तो गाइज ये था वेज पैटर्न्स। I hope आपको सारे समझ में आ गए रहेंगे। सेकेंड है हेड एंड शोल्डर पैटर्न। ये सिमिलरली ह्यूमन के बॉडी बॉडी पैटर्न के टाइप है कि ये उसका लेफ्ट शोल्डर है, बीच में हेड है और साइड में राइट राइट शोल्डर है। अगर यहाँ पे हम लोग प्राइस को समझे तो प्राइस धीरे से ऊपर आ रहा है, फिर वो नीचे आया, वो वापस से सपोर्ट लिया एक लेवल का जिसको हम बोलते हैं नेक लाइन, वहां से बाउंस बैक किया और वापस से नया हाई बनाया, तो ये बना हमारा हेड। लेकिन यहाँ पे अभी गेम चेंज हो रहा है, जो ट्रेंड है वो रिवर्स हो रहा है। तो प्राइस नीचे आया यहाँ से, अगेन नेकलाइन को सपोर्ट लिया, इसको रीटेस्ट किया और राइट शोल्डर बनाया, और रीटेस्ट होने के बाद यहाँ पे वापस से अपसाइड का मोमेंटम वीक हो गया रहेगा एंड प्राइस ने नेकलाइन ब्रेक कर दी। तो यहाँ पे हमें एंट्री लेनी है डाउन साइड की तरफ और स्टॉप लॉस हमारा रहेगा राइट शोल्डर या फिर थोड़ा नेकलाइन के ऊपर का। एंड यहाँ पे इसने ये एग्जांपल में आप देख सकते हो कि रिटेस्ट किया है प्राइस ने और वापस से उसका मिनिमम टारगेट के वहां पे आ गया जो था हाइट ऑफ द हेड. तो ये है हमारा हेड एंड शोल्डर पैटर्न। इसका उल्टा है inverse head and shoulder pattern जिसको हम बुलिश मार्केट में आइडेंटिफाई कर सकते हैं। नेक्स्ट chart पैटर्न है double top and double bottom chart pattern. ये बहुत ही फेमस chart पैटर्न है जिसको हम आइडेंटिफाई करते हैं डब्ल्यू एंड एम से। तो यहाँ पे आप देख सकते हो डबल बॉटम, यहाँ पे डब्ल्यू में जब डबल बॉटम बनी है तो यहाँ पे एक सपोर्ट लाइन बना है और जब भी ये सपोर्ट लाइन बनता है तो जो डब्ल्यू का हाइट है उतना मिनिमम यहाँ पे टारगेट हमें मिलता है। तो बहुत इजीली आइडेंटिफाई कर सकते हैं हम ये डब्ल्यू पैटर्न और एम पैटर्न को। एंड सिमिलरली अपोजिट है बियरिश मार्केट के लिए एम पैटर्न। स्टॉक की प्राइस ऊपर जा रही है, नीचे से सपोर्ट लेके एक बार वापस ऊपर आई, लेकिन वहां से वापस रिवर्स आ गए, मतलब यहाँ पे हैवी सेलर्स खड़े हैं और प्राइस को नीचे की तरफ लेके जा रहे हैं। तो जब ये नेकलाइन ब्रेक हुआ या फिर सपोर्ट ब्रेक हुआ तो आप एंट्री ले सकते हो डाउन साइड की तरफ और टारगेट रहेगा यहाँ पे जो एम का आपका हाइट है वो। आई थिंक आपको W N pattern, M pattern या फिर डबल टॉप डबल बॉटम जो बोलो वो समझ में आ गया है। नेक्स्ट chart पैटर्न है rounding top chart pattern. आप यहाँ पे देख सकते हो कि स्टॉक की प्राइस नीचे से ऊपर तो जा रही है लेकिन एक यू पैटर्न बना रही है, rounding top pattern बना रही है। यहाँ पे कोई एक जगह पे टॉप नहीं बन रहा है, पूरा एक यू बन के प्राइस नीचे आ रही है। एंड जब भी ये नेक लाइन ब्रेक करेगा तो यहाँ पे जो यू का हाइट है उतना आप मिनिमम यहाँ पे टारगेट एक्सपेक्ट कर सकते हो। स्टॉप लॉस रहेगा उसकी जो प्रीवियस हाइज है उसके वहां पे। एंड इसका कंप्लीटली अपोजिट है राउंडिंग बॉटम पैटर्न। जब स्टॉक की प्राइस नीचे से राउंडिंग बॉटम बना के ऊपर आती है और जो सपोर्ट लेवल ब्रेक करती है तो यहाँ से और अच्छी मोमेंटम हमें मिल सकती है जो हाइट है यू की उसके हिसाब से। सो गाइज ये था हमारा अगला chart pattern, that is rounding top chart pattern. अभी ये सारे chart patterns समझने के बाद आप जब भी कोई चार्ट देखोगे तो आपको उसके अंदर सारे अलग अलग chart patterns दिखने शुरू हो जाएंगे कि यहाँ पे बुलिश कंटिन्यूएशन है, यहाँ पे बियरिश रिवर्सल है, यहाँ पे बियरिश कंटिन्यूएशन है, फिर यहाँ पे वापस से बुलिश रिवर्सल है। तो ये सारी चीजें आपको इंस्टेंटली पता चल जाएगी और ये सारी चीजें आपको चार्ट में पता चलेगी और उसको आइडेंटिफाई करने के लिए मैंने बहुत सारे इंडिकेटर्स बनाए हैं जो फाइंड आउट करने के लिए आपको हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना पड़ेगा जिसकी लिंक मैंने बायो में डाली है।
सो गाइस आई होप अब तक आपको सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो गए रहेंगे। अगर नहीं हुए तो आई वुड रिकमेंड कि आप वापस से वो कॉन्सेप्ट के वीडियो देखें, और फिर भी डाउट है तो आप कमेंट में मुझे बताइए, तो मैं आपको डिटेल वीडियो बना के दूंगा उसके ऊपर। एंड आई वांट अभी कभी भी आकाश में बिजली चमके तो आपको वहां पे भी पता चल जाना चाहिए कि क्या सपोर्ट है और क्या रेजिस्टेंस है। This was just a joke guys. I want you all कि टेक्निकली आप बहुत स्ट्रांग हो जाओ और अच्छे से आइडेंटिफाई करो और अच्छे से ट्रेडिंग करो। So guys this was my effort in the technical analysis course, जिसमें मैंने आपको बहुत सारे अलग-अलग कॉन्सेप्ट के ऊपर वीडियोस बना के उसके अंदर आपको एजुकेट किया है। सो गाइज अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, ये प्लेलिस्ट अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए इस वीडियो को एंड सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, बिकॉज यहाँ पे मैं बहुत सारे वीडियोस लेके आऊंगा of daily analysis, important news, trending chart patterns और एल्गो ट्रेडिंग के बारे में। So guys see you in the next video. तब तक के लिए good bye and do not forget to subscribe. Thank you.